कंडा गाट में महला बहु तक्निकी संस्थान में परदेश की राजयापाल बंडारू दत्रा तेरी ने ओचक नरिक्षन किया ओचक नरिक्षन के दोरान राजयापाल ने तक्निकी संस्थान के बविन विवागों का दोरा भी किया उसके पश्चात बेच छात्राओं से भी मिले और उनसे संस्तान के बारे में जर्मकाई भी हासल की राजयपाल ने उनसे कई प्रशन भी पूछे जिसका छात्राओं ने स्टिक उत्तर भी दिया अब ही राजयपाल ने छात्राओं को महात्मा गांदी द्वारा दिखाएगे रास्ते पर चलने के लिए भी प्रेदित किया कंडा घाट में महिला बहु तक्नीकी संस्थान में परदेश के राजयपाल पंडारु दत्ता त्रे ने ओचक निरिक्षन किया ओचक निरिक्षन के दुरान राजयपाल ने तक्नीकी संस्थान के पिविन विवागों का दोरा किया उसके पश्चात बे छात्राओं से भी मिले और उन्चे संस्थान के बारे में जानकारी भी हासिल की राजेपाल ने उनसे कई प्रशन भी पूछे जिसका छात्राओं ने स्टिक उतर दिया भही राजेपाल ने उन्हें महात्मा गांधी द्वारा दिखाये गए रास्ते पर छात्राओं को चलने के लिए प्रेरित किया और उनकी जीबनी पढ़ने के लिए सुझाब भी दिया राजेपाल ने छात्राओं को सुच्छता कसंदेश भी देते हुए कहा कि आस पास के क्षेतर को सुचव रखने या तन से सुच रहने से कुछ नहीं होता बल्कि साथ में मन को भी सुच रखना अथी आवशिक है क्योंकि जिसका मन साफ होता है बेजीवन में सफलता की उन्चाईयां छोटा है उन्होंने कहा कि बिद्यार्थियों के जीवन में सबसे महतरपूर्ण अनुशाशन है जो बिद्यार्थी अनुशाशन में रहना सीख जाता है सफलता उसके हमेशा कदम चूमती है शरीर से सच लेना मन से भी सच लेगा जो सच लेगा वो पूरा जोए जो सच लेगा वो बन जाए तो ये था दिनबर का कारेकरम कल फिर हाजरी होंगे इनिकति विद्यों के साथ आप ऐसे ही जुड़े रहे एस टूडे के साथ नमश्कार